ये देखिए दोस्तों, ये जो आपको सुई दिख रहा है देखिए शटल के अंदर, इस तरह से आपको इतना यहाँ तक रखना चाहिए और इससे ज़्यादा नीचे भी नहीं और ज़्यादा ऊपर भी नहीं। इस तरह से आपको सेट करके नीडल रॉड है देखिए, इसको इस तरह से यहाँ से अंदर डाल लेना चाहिए, ऊपर से ये होल में डाल के इसको अंदर ले लेना चाहिए इस तरह से। हेलो दोस्तों, Sk Machine में आपका स्वागत है। आज हम बताएंगे सिलाई मशीन के sui rod के बारे में। ये देखिए दोस्तों, ये sui rod है देखिए इस तरह से बिल्कुल लूज़ हो गया सो है। इसको कैसे ठीक करना है इस वीडियो में हम बताएंगे। ये देखिए यहाँ इस तरह से शटल के अंदर जाके लग रहा है और सुई तोड़ दे रहा है, इस तरह से लूज़ हो गया है। तो इसको कैसे ठीक करना चाहिए, इसको कितना नीचे रखना चाहिए और कितना ऊपर रखना चाहिए, इस वीडियो में हम बताएंगे। चलिए दोस्तों देखते रहिए। सबसे पहले इस रॉड को खोल लेंगे हम और उसके बाद रॉड को खोलने से पहले इसके ऊपर जो छोटा नट होता है उसको खोल लेना चाहिए। इस चुटकी को भी निकाल लेना चाहिए जो सुई को लगाने का होता है, ये डाल लेना चाहिए। ये देखिए इसको निकाल के इस तरह से निकाल लेना चाहिए। सुई के रॉड को इस तरह से नीचे रखना चाहिए पूरा। ये देखिए इस तरह से ये ऊपर गया है देखिए, और उसके बाद ये नीचे आ गया। इस तरह से इसको नीचे रखना चाहिए। इस तरह से नीचे रखने पर ये जो यहाँ पे दिख रहा है आपको, ये लिंक का जो नीचे का हिस्सा है देखिए, इसके अंदर साइड में एक नट होता है, ये साइड में, इस तरह इस साइड से इसको स्क्रू ड्राइवर डाल के इस तरह से लूज़ कर लेना चाहिए। ये देखिए यहाँ पे होल है देखिए, इसके अंदर से इस तरह से स्क्रू ड्राइवर डाल के लूज़ कर लेना चाहिए। ये देखिए, और ये नीचे रखने पर ही ये नट लूज़ होगा। अगर से इसको ऊपर रखिए बोले तो ये नट नहीं लूज़ होगा, इसीलिए इसको नीचे रख के इससे इसको लूज़ कर लेना चाहिए। अगर से ये लूज़ हो गया है, ये फ्री हो गया है तो आपको ये नट लूज़ करने की ज़रूरत नहीं होगा। ये वाला टाइट रहा तो ही इसको लूज़ कर लेना चाहिए इस तरह से। ये देखिए अब ये वाला जैसे ही ये नट लूज़ करते हैं हम, ये वाला आराम से बाहर आ जाएगा। अगर से ये वाला नहीं आ रहा है, फुल टाइट हो गया है, ये देखिए अब ये टाइट हो गया है। इस तरह से टाइट होने पर इसको हम हैमर लेकर इस तरह से मार लेना चाहिए। इस तरह से मारकर हम इसको निकाल सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, मैं इस कटिंग ब्लेड से निकाल रहा हूँ इसको मार के। इस तरह से इसको मार लेना चाहिए। जैसे ही इसको मारते हैं हम, ये वाला ऊपर आ जाएगा। अगर से ज़ोर से नहीं मारना चाहिए, ज़ोर से मारे तो इसके अंदर का जो लिंक है देखिए ये वाला टूट जाएगा। इसीलिए स्लोली मार के इसको आराम से निकाल लेना चाहिए इस तरह से।
ये देखिए, ये वाला कभी-कभी ये राड कब निकालना पड़ता है बोले तो ये लिंक भी टूट गया तो भी निकालना पड़ता है, ये लिंक नया डालना है तो भी इस, इस राड को निकाल के हम ये लिंक डाल सकते हैं नया वाला। ये देखिए, इसके अंदर कभी-कभी इसके अंदर भी तागा भी फंसता है, ये दिख रहा है आपको, इसके साइड में तागा फंसता है और इसके पीछे साइड में भी तागा होता है, ये इसके अंदर भी बीच में भी तागा होता है। इसको निकालना है तो इस तरह से आप करके निकाल सकते हैं। अब इसको अच्छे से क्लीन कर लेते हैं हम, उसके बाद इस राड को हम अंदर डालेंगे। इस मशीन को अच्छे से क्लीन कर लिया है और इसको अब इस तरह से अंदर डालना चाहिए। ये देखिए, इसके पीछे साइड में नट है, देखिए इस तरह से नट होता है, इसको अच्छे से इस तरह से डाल लेना चाहिए। ये देखिए, ये देखिए इस तरह से अच्छे से डाल लेना चाहिए और इसको इस तरह से ऊपर रखना चाहिए, इसके ऊपर से होल होता है, इस तरह से डालकर अब ये जो नीडल रॉड है देखिए, इसको इस तरह से यहाँ से अंदर डाल लेना चाहिए, ऊपर से ये होल में डाल के इसको अंदर ले लेना चाहिए इस तरह से, और उसके बाद इसके होल में ले लेना चाहिए। ये देखिए, अब ये बॉडी के होल में डालना चाहिए। ये वाला डालते वक्त ज़रा टाइट जाता है, अगर से टाइट जा रहा है तो हम हैमर या प्लेयर लेकर इस तरह से हल्लू से मार लेना चाहिए। अगर से ज़ोर से मारे तो ना ये निडल रॉड बेंड हो जाएगा, इसलिए स्लोली मारना चाहिए इस तरह से, इस तरह से मार के इसको अंदर ले लेना चाहिए। अब देखिए दोस्तों, इसको इस तरह से नीचे रख लेना चाहिए। नीचे रख के इसके ऊपर का नट लगा लेना चाहिए, छोटा नट होता है वो नट लगा लेना चाहिए। और उसके बाद ये चुटकी इसको लगा लेंगे हम। अब इसको सुई पे लगा देंगे हम। ये देखिए दोस्तों, अब ये सुई लगा ली है हमने। अब इसको इस तरह से फिरा लेना चाहिए मशीन को। ये लिंक है देखिए, इसको नीचे रख लेना चाहिए। इसको इस तरह से लिंक को नीचे रखकर ये सुई को इस तरह से नीचे ले जाना चाहिए। ये देखिए, इसको इस तरह से नीचे ले जाना चाहिए। ये वाला राड फ्री होता है ना, आराम से नीचे आ जाएगा। इस तरह से नीचे रखना चाहिए सुई को। ये जो शटल है देखिए, इस शटल के यहाँ तक रखना चाहिए, इससे नीचे भी नहीं आना चाहिए और ऊपर भी नहीं होना चाहिए। इस तरह से रख, रखना चाहिए। उसके बाद इस निडल बार के ये जो लिंक का नट है देखिए, इसको टाइट कर लेना चाहिए इस साइड से। इस तरह से आप इसको टाइट कर लेना चाहिए। अब ये वाला टाइट हो गया है देखिए, अच्छे से टाइट कर लेना चाहिए, नहीं तो निडल बार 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 लूज़ होता है। इसको अच्छे से टाइट कर लेना चाहिए। ये वाला टाइट हो गया अभी। अब देखिए दोस्तों, इस ये वाले को फिरा के देखेंगे हम।
ये देखिए, इस तरह से आप इस नीडल बार रॉड का सेटिंग कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।